अगर कोई हमारे हाथ से हमारी उंगलियां काटने की कोशिश करे या हमारी भुजाओं से हमारी हथेली काटने की कोशिश करे तो किस तरह का कष्ट होगा आपको वही कष्ट पहुंचाया है चाइना ने हमें लदाक पर अपनी लालची नजरें गड़ा के और वहां हमारी सीमा का एक एक इंच बचाते हुए हमारे बीस जवान शहीद हो गए है क्या भूल पाएंगे आप उनकी माओं के आंसू, उनकी विद्वाओं की चीखिया और उनके बच्चों के दिये बलिदान को क्या ये सोचना ठीक है कि सेनाओं का जो सरहदों पे जो युद्ध होता है, वो सिर्फ सेनाओं का होता है वो सिर्फ सरकार का होता है क्या उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है क्या हम भूल गए वो बक्चब मात्मा गांदी जी ने कहा था, अगर अंग्रेजों की रीड तोड़नी है भारत में, तो उनके बनाय हुए हर उत्पादन का वहिशकार करना पड़ेगा तो क्या यह जरूरी नहीं है कि हम भी इस युद्ध में हिस्सा लें क्योंकि लदाख सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं है भारत के असमीता का एक बहुत बड़ा हिस्सा है भारत की थेली है हम उसे किसी तरह से दुश्मनों के उनके गंदे इरादों में सफल नहीं होने दे सकते तो क्या हम लोगों को इसमें हिस्सा नहीं लेना चाहिए कि जो चाइनीज जितनी भी गोड़् है जितने भी उनके प्राड़क्ट्स हैं जिन भी companies में उन्हों इन्वेस्ट किया हुआ है, उनसे उनको returns आते हैं, revenues आते हैं, organizations हैं, उन सब का वही शकार करें, ताकि वो उस संपत्ती से जो यहां से इंडिया से इकठी करके जाते हैं, उस संपत्ती से हतियार खरीद के हमारे सैनिकों के सीने चन्नी करते हैं, तो क्या ह हम इस युद में हम चाइना का साथ दे सकते हैं, आप बताइए, यह क्या हमारा करतव्य नहीं है, कि हम अपनी सेना का और अपने सरकार का साथे, तो हमें पतिग्या लेते हैं, कि हम आत्म निर्भर बनेंगे, और चाइनियस गुड्स को बिलकुल बॉयकॉट करेंगे, और इस युद में हिस्सा लेके भारत को जिताएंगे, जय हिंद।